Hello everyone and welcome to the BankIQ. मेरा नाम है तरुण और अब हम करेंगे Puzzle का सेट नंबर 14। तो देखते हैं इसमें क्वेश्चंस क्या गिवन है। ओके, सो ये हमारे पास पहली Puzzle दी हुई है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ, देखिए। ओके, सो इस Puzzle में गिवन क्या है, उसने हमसे बोला है a shopkeeper bought 8 articles at different prices. Okay, एक शॉपकीपर 8 आर्टिकल्स को लेकर आता है अलग अलग प्राइस पर and sold them at different price, और उन सबको अलग अलग प्राइस पर बेच देता है। उसके बाद articles were named A one to A eight, और उसने आर्टिकल को नाम दिया ए वन से ए एट। उसके बाद they all were stacked one over the other not necessarily in the same order, और उन सबको एक के ऊपर एक रख दिया गया लेकिन सेम ऑर्डर पर नहीं रखा गया। ठीक है, उसके बाद the articles with increasing order of their selling price along with the cost price in brackets is mentioned below. Okay, उसने यहाँ पर हमें क्या बताया कि ए वन जो आर्टिकल है उसकी सेलिंग प्राइस ए एट से ज़्यादा है और ए एट की सेलिंग प्राइस ए फोर से ज़्यादा है। सिमिलरली सबसे कम, अ, सेलिंग प्राइस किसकी होगी, ए सेवन की होगी। ठीक है, और इनकी जो कॉस्ट प्राइस है उसने वो यहाँ पर दी हुई है। ठीक है, ब्रैकेट्स में क्या दिया हुआ है, ब्रैकेट के अंदर कॉस्ट प्राइस दी हुई है। ठीक है, और इनको इस डायरेक्शन में इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाया गया है सेलिंग प्राइस के। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें समझ में आई ना, क्लियर हुआ। अब इन्हीं सब पर बेस्ड उसने हमें क्या दिए, कंडीशंस दिए यहाँ पर। तो एक काम करते हैं हम क्या कि कंडीशंस को प्रॉपरली लिख लेते हैं और फिर उसके बाद इस Puzzle को सॉल्व करेंगे। तब देखिए, ओके, सो उसने क्या बोला हमसे, the number of articles having cost price in between the cost price of A six and A four is equal to the number of articles placed between them. Okay, उसने क्या बोला कि ए सिक्स और ए फोर के बीच में उतने ही नंबर ऑफ आर्टिकल हैं जितने इन दोनों के बीच की कॉस्ट प्राइस में है। मतलब कि जैसे कि ए सिक्स की कॉस्ट प्राइस कितनी है, देखिए अगर हम यहाँ से लिखें ना तो कितनी है, 2836। ठीक है, और ए फोर की कॉस्ट प्राइस कितनी है वो देखिए यहाँ पर लिखी हुई है 2698। तो इनकी कॉस्ट प्राइस के बीच में जितने भी आर्टिकल्स की कॉस्ट प्राइस आएगी उतने ही आर्टिकल इन दोनों के बीच में होंगे। ठीक, तो देखिए इन दोनों के बीच में कौन सी आर्टिकल की कॉस्ट प्राइस आएगी, ए सेवन की नहीं आएगी, ए टू की नहीं आएगी, ए सिक्स की नहीं आ सकती, ए थ्री की हम्म, हाँ ये आ सकती है। उसके बाद ए फाइव की नहीं आएगी, ए एट की नहीं आएगी, ए वन की नहीं आएगी। इसका मतलब एक चीज़ कंफर्म है क्या कि ए सिक्स और ए फोर के बीच में सिर्फ एक आर्टिकल आएगा।
ठीक है, ये चीज़ क्लियर हुई ना? अच्छा तो इसको मैं एक बार इस तरीके से बना देता हूँ। हाँ उसके बाद देखिए उसने क्या बोला? The article with second highest selling price वो आर्टिकल जिसकी सेकेंड हाईएस्ट सेलिंग प्राइस है तो सेकेंड हाईएस्ट सेलिंग प्राइस किसकी होगी? ए एट की होगी ना? ए एट उसने क्या बोला आगे? Is not adjacent to the article having cost price in between the cost price of the article with second lowest selling price and the article with second highest cost price. Okay, उसने हमसे क्या बोला कि सेकेंड हाईएस्ट सेलिंग प्राइस मतलब क्या? ए एट किसके एडजेसेंट नहीं है उन आर्टिकल्स के जिनकी कॉस्ट प्राइस किसके बीच में आती है? The article with second lowest selling price. Second lowest selling price मतलब ए टू, ठीक है, और the article with second highest cost price. Second highest cost price अगर मैं देखूं तो वो किसकी है? वो है यहां पर ए सिक्स की, ठीक है। तो ए टू और ए सिक्स की कॉस्ट प्राइस के बीच में जितने भी आर्टिकल्स आते हैं वो ए एट के पास नहीं है, ठीक। जैसे कि अगर मैं देखूं ए टू की कॉस्ट प्राइस कितनी है टू फोर वन सिक्स और ए सिक्स की कॉस्ट प्राइस कितनी है वो है टू एट थ्री सिक्स। तो इनके बीच में अगर मैं कॉस्ट प्राइस देखूं, देखिए किस किस की आ रही है, ए सेवन की, हाँ इनके बीच में आ रही है। उसके बाद ए टू की तो नहीं आएगी, ए सिक्स की वो तो ऑलरेडी यहाँ पर है, ए थ्री की अगर मैं देखूँ तो हाँ इनके बीच में आ रही है, ए फाइव की अगर मैं देखूँ हाँ वो भी इनके बीच में आ रही है, ए फोर की अगर मैं देखूँ तो हाँ वो भी इनके बीच में आ रही है, ए एट की नहीं आएगी, और उसके बाद ए वन, ए वन की अगर मैं देखूँ तो ए वन की भी नहीं आएगी। इसका मतलब क्या है कि ए एट आपका इन पांचों के पास में नहीं हो सकता, तो वो किसके साथ होगा? वो आपका या तो ए टू के पास होगा या फिर ए सिक्स के पास होगा। ये चीज़ समझ में आई, क्लियर हुआ ये पॉइंट? ओके। उसके बाद देखिए उसने कहा कि four articles were stacked between A seven and the article having cost price in between the cost price of A seven and A one. Okay, और उसने क्या बोला कि चार आर्टिकल्स हैं किसके बीच में? ए सेवन के बीच में और उस आर्टिकल के बीच में जिसकी कॉस्ट प्राइस ए सेवन और ए वन के बीच में आती है, ठीक है। तो ए सेवन और ए वन की कॉस्ट प्राइस के बीच में देखिए किसकी कॉस्ट प्राइस आएगी। अगर मैं ए वन की बात करता हूँ ये, ठीक है, ए सेवन की बात करता हूँ तो ये आपकी कॉस्ट प्राइस है। इन दोनों के बीच में देखिए किसकी कॉस्ट प्राइस आ रही है, आपके पास ए फाइव की कॉस्ट प्राइस आ रही है। इसका मतलब क्या है कि ए सेवन और ए फाइव के बीच में चार आर्टिकल्स होंगे, ठीक है। यहां तक सारी चीज़ें क्लियर हुई। हम्म, अब मैं एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा सा रब करता हूँ जिससे कि थोड़ा सा क्लियर हो जाए तो हम आगे की कंडीशंस को प्रॉपरली लिख पाएँ। देखिए ओके, सो ये हमारे पास अभी तक कंडीशंस है। उसके बाद कंडीशन क्या है, उसने बोला है कि neither A two nor A seven is adjacent to A one. Okay, ना ही ए टू और ना ही ए सेवन एडजेसेंट है किसके, ए वन के, ठीक है। उसके बाद इधर नन और five articles were stacked between the article having second lowest cost price and A six. Okay, उसने बोला कि या तो कोई नहीं है या फिर पाँच परसेंट है किसके बीच में, उस आर्टिकल के बीच में जिसकी सेकंड लोएस्ट कॉस्ट प्राइस है। सेकंड लोएस्ट कॉस्ट प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो देखिए किसकी यहाँ पर लोएस्ट कॉस्ट प्राइस आपके पास यहाँ पर किसकी है, ए टू, ठीक है। सेकंड लोएस्ट आपके पास किसकी है, ए वन। इसका मतलब क्या है कि ए वन, ठीक है, और ए सिक्स, इनके बीच में या तो पाँच आर्टिकल्स होंगे या फिर ये दोनों एक दूसरे के साथ होंगे, मतलब कोई भी आर्टिकल इनके बीच में नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद A two and A five, sorry A seven are place adjacent to each other. Okay, A two और ए सेवन एक दूसरे के साथ हैं। उसके बाद article stacked immediately below A three was bought at a price lower than that of A three. Okay, उसने बोला कि वो आर्टिकल जो कि ए थ्री के जस्ट नीचे है उसकी जो कॉस्ट प्राइस है, मतलब जिस पर वो खरीद कर लाया गया है, वो कम है किससे, ए थ्री से, ठीक है। उसके बाद A four is not adjacent to A one, A four adjacent नहीं है किससे, ए वन से, ठीक है। तो ये हमारे पास सारी क्या दी है, कंडीशंस दी है। अब देखिए इन सब कंडीशंस का यूज़ करके हम किस तरीके से इसको बनाएँगे। तो देखिए ओके, सो अगर हम इसको बनाना चाहें तो कहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। हम एक चीज़ जानते हैं क्या कि ए सेवन और ए फाइव के बीच में चार का गैप है, इजंट it. तो देखिए ए सेवन मान लेते हैं ए सेवन आपका ये है, ठीक है, और एक दो तीन चार, उसके बाद क्या है, ए फाइव है। एक कंडीशन हम ये ले सकते हैं। दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है कि ए फाइव आपका यहाँ पर है, फिर उसके बाद one two three and four और आपका ए सेवन यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद उसने हमसे क्या बोला था कि ए टू और ए सेवन दोनों साथ में, इसका मतलब क्या है, अगर मैं बनाना चाहूँ तो इसकी दो पॉसिबिलिटीज़ बन सकती है ना। एक पॉसिबिलिटी क्या कि आपका ए टू यहाँ पर हो, फाइन। दूसरी पॉसिबिलिटी इसी के हिसाब से क्या बन सकती है कि ए सेवन ये है, ए टू आपका यहाँ हो, फिर एक दो तीन चार छोड़कर ए फाइव। और अगर मैं इसके अकॉर्डिंग बनाना चाहूँ तो एक कंडीशन क्या हो सकती है कि आपका ए टू यहाँ हो, और एक और पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है A five, one two three four, A seven और ए टू, ठीक है। ये आपके पास चार पॉसिबिलिटीज़ बनेगी, इन्हीं पर देखिए हम लोग वर्क करते हैं किस तरीके से। हम एक चीज़ जानते हैं क्या कि ए वन और ए सिक्स ये दोनों क्या है, या तो एक दूसरे के साथ हैं या फिर इनके बीच में पाँच का क्या है, गैप है, इजंट it, यही चीज़ है ना। तो अगर मैं इसको पुट करना चाहूँ यहाँ पर, तो देखिए कहाँ पर मैं इसको पुट कर सकता हूँ। और उसने हमें एक कंडीशन और दिया क्या कि ए टू और ए सेवन के पास ए वन नहीं है, ठीक है। तो अगर मैं इस फर्स्ट वाली पॉसिबिलिटी में अगर चेक करूँ तो देखिए अभी आपके पास कितने यहाँ पर स्टैक हो गए, one two three four five six हो गए, इजंट it. तो इसका मतलब क्या है, दो और बढ़ सकते हैं यहाँ पर। तो देखिए क्या मैं यहाँ पर ए वन को पुट कर सकता हूँ? अगर मैं इन केस ए वन को यहाँ पर पुट करता हूँ, ठीक है, तो आपके पास दो पॉसिबिलिटी, या तो आप ए सिक्स को यहाँ पर पुट करिए। अगर मैं ए सिक्स को यहाँ पर पुट कर देता हूँ, इन that case क्या होगा, उसने हमसे बोला था ए सिक्स और ए फोर के बीच में एक का गैप है, ठीक है, तो आप नीचे कहीं पर भी यहाँ पर ए फोर को तो पुट कर नहीं पाएंगे, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि आपका ए सिक्स यहाँ तो नहीं आ पाएगा। अच्छा, अगर मैं ये वाली कंडीशन लेता हूँ क्या कि ए वन और ए सिक्स के बीच में पाँच है, तो देखिए ए वन अगर यहाँ पर है, in that case one two three four five, तब आपका उस केस में ए सिक्स आएगा यहाँ पर, ठीक है। अगर ए सिक्स यहाँ आ जाता है, in that case A four आपका कहाँ आ सकता है, उसने हमसे ये चीज़ बोली थी ना ए सिक्स और ए फोर के बीच में एक है, तो आपका ए फोर कहाँ पर आ सकता है, ए फोर आपका यहाँ पर आ सकता है, ठीक है। मैं इस तरीके से प्लेस करा सकता हूँ ना। अब इसके बाद अगर मैं देखूँ तो उसने हमसे एक चीज़ बोली थी क्या कि आपका ए एट या तो वो ए टू के पास है या फिर वो ए सिक्स के पास है, और किसी के पास नहीं हो सकता। अब अगर मैं यहाँ पर देखूँ, आपके पास देखिए एक प्लेस ये खाली है और एक प्लेस यहाँ पर ये ए सिक्स की जगह ये खाली है। अगर आप ए एट को पुट करना चाहें, यहाँ पर पुट करेंगे, इन that case वो क्या ए वन ए सेवन के पास हो जाएगा, और यहाँ पर अगर आप पुट करते हैं तो वो ए सिक्स के पास तो रहेगा लेकिन ए फोर के पास भी हो जाएगा। और उसने क्या बोला था कि इन दोनों के अलावा वो और किसी के पास नहीं है, तो इस वजह से ये कंडीशन क्या हो जाएगी आपकी, गलत हो जाएगी। मतलब क्या आपका ए वन यहाँ पर नहीं आ सकता है, ठीक है। इसके बाद देखिए, अब देखिए आप यहाँ पर ए वन को पुट करा नहीं सकते हैं, ठीक, यहाँ पर आप ए वन को पुट नहीं करा सकते हैं। इन केस अगर मैं ए वन को यहाँ पर पुट करता हूँ, in that case A six को आप, आप कहाँ पर पुट करा सकते हैं, ए सिक्स को अगर मैं, अ, फाइव के गैप पे रखता हूँ, इन that case यहाँ पर नंबर ऑफ आर्टिकल्स क्या हो जाएंगे, ज़्यादा हो जाएंगे, तो मैं ए वन और ए सिक्स इन दोनों को साथ में रखता हूँ। अगर इन केस मैं ए सिक्स को यहाँ पर पुट करता हूँ, ठीक है, अगर मैंने ए सिक्स को यहाँ पर पुट करा, इन that case ऊपर आपका ए फोर तो आ नहीं पाएगा, फिर ए फोर आपका कहाँ आएगा, यहाँ पर आएगा। लेकिन उसने हमसे क्या बोला था कि ए फोर और ए वन दोनों साथ में नहीं है, तो इस वजह से अगर मैं ए सिक्स को यहाँ पर पुट करता हूँ तो मैं ए फोर को पुट नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। अगर इन केस मैं ए सिक्स को यहाँ पर पुट करता हूँ तब देखिए आप ए फोर को यहाँ पर तो पुट नहीं कर पाएंगे, लेकिन मैं अगर यहाँ पर पुट करता हूँ किसको, ए फोर को, ठीक है, यहाँ पर क्या ए सिक्स। अच्छा, अब इस केस में मैं देखूँ तो टोटल देखिए आपके पास कितने हो गए stack, one two three four five six seven, ठीक है। एक और एक्स्ट्रा यहाँ पर हो सकता है, या तो वो ऊपर होगा या फिर वो नीचे होगा। लेकिन फिर से हम अगर पुट करना चाहें ए एट को, तो मैं ए एट को कहाँ पर पुट करा सकता हूँ, ऊपर में करा नहीं सकता हूँ। वो किसके पास हो सकता है, या तो ए टू के पास या फिर ए सिक्स के पास। यहाँ पर वो नहीं आ सकता, यहाँ पर वो नहीं आ सकता। इसका मतलब क्या है, इसके लिए कोई प्लेस बचेगी नहीं, इसलिए ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब आपका ए वन यहाँ पर भी नहीं आ पाएगा। फिर देखिए, ओके, अब अगर मैं ए वन को यहाँ पर पुट करता हूँ, इन that case आपका ए सिक्स आएगा यहाँ पर, ठीक है। अगर ए सिक्स यहाँ पर आता है तो फिर मैं यहाँ पर ए फोर को पुट नहीं कर पाऊंगा, यहाँ पर ए फोर को पुट नहीं कर पाऊंगा, इसलिए ये कंडीशन भी हमारे पास क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। मतलब क्या, आपका ए वन यहाँ पर भी नहीं आ सकता। अब एक बार मैं यहाँ पर और पुट करके देख लेता हूँ, तब देखिए। ओके, अब अगर मैं ए वन को यहाँ पर पुट करता हूँ, इन that case आपके पास ए सिक्स आएगा यहाँ पर, ठीक है। अगर ए सिक्स यहाँ पर आता है तब आप उस केस में यहाँ पर आप पुट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ए फोर को पुट नहीं कर पाएंगे ना। अगर इन केस में बोलता हूँ कि ए फाइव यहाँ पर है और फाइव छोड़कर अगर मैं पुट करना चाहूँ तो देखिए one two three four five, आप यहाँ पर भी ए सिक्स को पुट नहीं कर पाएंगे, इस वजह से ये कंडीशन आपकी पूरी तरीके से गलत हो जाएगी, ठीक है। समझ में आया ना। इस Puzzle में बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं, यहाँ पर हम लोग बहुत जल्दी जल्दी चेक कर सकते हैं अगर हम खुद से करेंगे। अभी मुझे एक्सप्लेन करना पड़ रहा है, इस वजह से सारी चीज़ें मेरे को एक्सप्लेन करनी पड़ी, अदरवाइज आप थोड़ा थोड़ा जल्दी जल्दी करके इनको कर सकते हैं, ठीक। और ये Puzzle आपकी मेंस लेवल की है तो ऑब्वियसली इसमें पॉसिबिलिटीज़ तो आपको चेक करनी ही पड़ेंगी, ठीक है। वो आप पर डिपेंड करता है किस तरीके से आप टाइम को बचा सकते हैं अपना, ठीक। ओके, सिमिलरली हम यहाँ पर भी कंडीशंस को चेक कर लेते हैं। अभी हम देखें तो कितना है आपके पास, one two three four five six seven, seven है ना। तो फिर से देखिए आप ए वन को यहाँ पर तो पुट कर नहीं पाएंगे, यहाँ पर भी पुट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। अगर मैं ए वन को यहाँ पर पुट करता हूँ, अब देखिए थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं हम, है ना। अगर मैं ए वन को यहाँ पर पुट करता हूँ, इन that case आप ए सिक्स को कहाँ पर पुट कर सकते हैं, आप या तो यहाँ पर पुट कर सकते हैं, ठीक है। सेवन, आप यहाँ पर वो फाइव वाली कंडीशन तो लगा नहीं पाएंगे ना, क्योंकि क्या हो जाएंगे, नंबर ऑफ आर्टिकल्स आपके पास ज़्यादा हो जाएंगे, इजंट it. इसका मतलब आपको ए सिक्स को ए वन के पास ही रखना पड़ेगा। आपने ए वन को पुट करा यहाँ पर, ए सिक्स को पुट करा यहाँ पर, इन that case आप ए फोर को यहाँ ना ही यहाँ पर पुट कर सकते हैं और ना ही यहाँ पर पुट कर सकते हैं, क्योंकि वो ए वन के पास आ नहीं सकता है, ठीक। तो हम क्या करते हैं, अगर मैं ए सिक्स को यहाँ पर पुट करता हूँ, ठीक है, इन that case देखिए आप ए फोर को यहाँ पर पुट नहीं कर सकते हैं, सिमिलरली ए फोर को यहाँ पर पुट नहीं कर सकते हैं, इस वजह से ए वन आपका यहाँ पर नहीं आ सकता है। फिर इसके बाद देखिए अब अगर मैं ए वन को यहाँ पर पुट करता हूँ, ठीक है, इन that case अगर मैं ए सिक्स को यहाँ पर पुट करता हूँ तब आप ए फोर को कहाँ पर पुट कर पाएंगे, यहाँ पर नहीं पुट कर पाएंगे, ना ही यहाँ पर कर पाएंगे। इसका मतलब आपका ए सिक्स यहाँ पर तो आ नहीं सकता। इन केस अगर मैं ए सिक्स को यहाँ पर पुट करता हूँ तब आप ए फोर को यहाँ पर पुट नहीं कर सकते हैं, लेकिन एक छोड़कर ए फोर को आप यहाँ पर पुट कर सकते हैं, ठीक है। अब फिर से वही चीज़, अगर मैं ए एट की बात करता हूँ तो ए एट किसके पास आ सकता था, या तो ए टू के पास या फिर ए सिक्स के पास, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो ए टू के पास आ नहीं सकता है, क्योंकि अभी हमारे पास कितने हो गए टोटल, आठ हो गए। और अगर मैं देखूँ ए सिक्स के पास तो ए सिक्स आपका कहाँ पर है, ए सिक्स आपका यहाँ पर है ना, यहाँ पर भी आप उसको पुट नहीं करा सकते। इस वजह से ये कंडीशन भी आपकी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी।
समझ में आया? क्लियर हुआ? एक और चेक करते हैं, देखिए। ओके, अब अगर मैं ए वन को यहाँ पर पुट करता हूँ, in that case one two three four five, एक छोड़कर मैं यहाँ पर किसको पुट कर देता हूँ, मान लिया ए सिक्स को मैंने पुट कर दिया, ये वाली कंडीशन लगा दी। अब आप क्या करेंगे, आप ए फोर को पुट नहीं कर पाएंगे, इसलिए आप यहाँ पर इसको पुट नहीं कर सकते। मतलब क्या, आपको ए सिक्स को यहीं पर पुट कराना पड़ेगा। अगर ए सिक्स यहाँ पर है, इन that case एक छोड़कर ए फोर आपका यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, आपके पास यहाँ आ गया। अब फिर से वही चीज़ ए एट की अगर मैं बात करता हूँ तो ए एट आपका कहाँ आ सकता है, आप यहाँ पर पुट करा सकते हैं। अगर मैं ए एट को यहाँ पर पुट कराता हूँ, इन that case देखिए आप ए थ्री को यहीं पर पुट कराएंगे। हाँ, और उसने हमें एक कंडीशन दी थी क्या कि ए थ्री के जो एकदम नीचे है उसकी कॉस्ट प्राइस ए थ्री से कम है। अब अगर मैं देखूँ तो देखिए ए थ्री की कॉस्ट प्राइस कितनी है, ये है, और ए सिक्स की कॉस्ट प्राइस क्या है, वो आपके पास ये है। क्या ए सिक्स की कॉस्ट प्राइस ए थ्री से कम है? नहीं है ना। इसका मतलब क्या है, ये पॉसिबिलिटी भी आपके पास गलत हो गई। ठीक है, सिमिलरली अब हम इन दो पॉसिबिलिटीज़ पर वर्क करेंगे। ठीक है, बिल्कुल जैसे हमने अभी करा है उसी तरीके से हम इनको भी कंसीडर करेंगे, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, अब मैं इस वाली कंडीशन को आपको नहीं बताऊंगा। ठीक है, आप चेक करिए कि ये वाली कंडीशन किस वजह से गलत है। ठीक है, मैं आपको बताता हूँ कि इस कंडीशन में हम इन सबको सेटिस्फाई कैसे करा पाएंगे। तब देखिए, अगर मैं बात करूं आपसे, यहाँ पर कितने one two three four five six seven, seven है ना। हम जानते हैं क्या कि आपका, अ, ए वन कहाँ, यहाँ नहीं आ सकता, ना ही यहाँ आ सकता है। ठीक है, अगर मैं इधर की बात करता हूँ तो आपका ए वन कहाँ आ सकता है। अगर मैं ए वन को यहाँ पर पुट करता हूँ, इन that case आपका ए सिक्स आएगा यहाँ पर। अगर ए सिक्स को मैं यहाँ पर पुट करता हूँ तो ए फोर को मैं यहाँ पर पुट नहीं कर सकता हूँ, ना ही यहाँ पर पुट कर सकता हूँ। इसका मतलब क्या है कि आपका ए वन यहाँ पर भी नहीं आ सकता। अच्छा, अगर मैं ए वन को यहाँ पर पुट करता हूँ तो देखिए आप ए सिक्स को अगर यहाँ पर पुट करते हैं, मैंने पुट कर दिया, ठीक है, इन that case आप ए फोर को यहाँ पर पुट कर सकते हैं। आपके पास टोटल स्टैक्स कितने हो जाएंगे, एट हो जाएंगे। बट फिर से अगर मैं बात करूँ किसकी, ए एट की, तो ए एट को अगर मैं पुट कराना चाहूँ, मैं कहीं पर पुट नहीं करा सकता हूँ ना, ना ही वो ए सिक्स के आप पास आ पाएगा, ना ही वो ए टू के पास आ पाएगा। इस वजह से ए वन आपका यहाँ पर भी नहीं आएगा। अब इसके बाद मैं एक बार यहाँ पर चेक करके देखता हूँ, तब देखिए, ओके, अगर मैं ए वन को यहाँ पर पुट करता हूँ तो ए सिक्स को मैं यहाँ पर पुट करूँगा। ठीक, अगर ए सिक्स मेरा यहाँ पर है, इन that case आप ए फोर को यहाँ पर पुट करेंगे। ठीक है, फिर अगर मैं बात करूँ ए एट की, तो ए एट को आप यहीं पर तो पुट कर सकते हैं ना। फिर बचा क्या आपके पास, ए थ्री, आपने ए थ्री को यहाँ पर पुट करा। अब देखिए ए थ्री के नीचे क्या है, ए फोर है, और अगर मैं ए फोर की कॉस्ट प्राइस देखूँ तो ए फोर की कॉस्ट प्राइस ये है, हम्म, ये, ठीक है, ये ए थ्री से कम है ना, इसका मतलब क्या है, हाँ ये वाली हमारे पास पॉसिबिलिटी सही रहेगी, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यही हो जाएगा। ठीक है, I hope जितना भी आज हमने कराया वो आपको समझ में आया होगा। Thank you so much.